अस्सलाम bilal Ahmad life coach think big पे प्लेटफॉर्म पे आज ज़िंदगी को एक नए डायमेंशन में देखना चाहते हैं यहाँ पे हम सारे, राइट? हम थोड़ा सा इसको देखेंगे कि लाइफ का सिर्फ purpose क्या सिर्फ पैसा कमाना है, क्या सिर्फ कोई फेम हासिल कर लेना है। हम ज़िंदगी की आज एक नई डायमेंशन आपके साथ भी शेयर करते हैं। इन चार कॉलम्स में ज़िंदगी को एक नए एंगल से देखने की कोशिश करते हैं। हम जिस ज़िंदगी को गुजार रहे हैं इस दुनिया में, वो इन तीन पैरामीटर्स के साथ गुजर रही है। नंबर वन, इंसान, world, ALLA ताला की ज़ात। मुझे बताएं, अगर ज़िंदगी इससे बाहर है, इस दुनिया में हम जा रहा रह रहे हैं, यही है ना, एक मैं इंसान हूँ, दुनिया में हम जी रहे हैं और ALLA ताला ज़ात ने ये सारा कुछ डिज़ाइन किया हुआ है। क्लियर? आप इसको अब इस ऑर्डर में पढ़ें। ALLA ताला ने इस दुनिया को इस इंसान को परखने के लिए बनाया। ALLA ताला ने इस दुनिया को इस इंसान को परखने के लिए बनाया। ALLA ने फरमाया है कि मैंने तुम्हें इसलिए इंसान को पैदा किया कि मैं देख लूँ कौन तुम में से अच्छे अमल करता है और बुरे अमल करता है। और ये जो इसको आजमाना है अच्छे अमल करने में या बुरे अमल करने में, तो उसके लिए इंसान के साथ ये तीन चीज़ें चल रही हैं, उसकी ज़रूरतें, उसकी desires, या इंसान ज़िंदगी को किसी purpose पे रख लेता है। यही चीज़ें चल रही हैं ना। कुछ इंसान ज़िंदगी में सिर्फ ज़रूरतें पूरी कर रहे हैं, कुछ ख्वाहिशात को पूरी कर रहे हैं, और कुछ ख्वाहिशात जायज़ ज़रूर पूरी करें, लेकिन कुछ ऐसे हद से निकलने वाले लोगों में शामिल हो जाते हैं जो ख्वाहिशात के ग़ुलाम बन जाते हैं। और कुछ लोग हैं जिन्होंने ज़िंदगी में purpose को शामिल कर लिया और उन्होंने ज़िंदगी purpose के ऊपर गुजारी, बल्कि purpose को ज़िंदगी से भी मुकदम रख लिया। और असल काम है भी यही कि आपकी ज़िंदगी में कोई मकसद हो और ज़िंदगी फिर उस मकसद पर कुर्बान भी हो जाए तो आप दरेग ना कर रहे हो। तो ये तीन चीज़ें हैं ना जिसमें इंसान को पकड़ा जा परखा जा रहा है, ज़रूरतें, ख्वाहिशात और मकसद। अब जब इंसान इन तीनों चीज़ों में से किसी भी एक एरिया में ज़्यादा फोकस करता है या ज़्यादा एनर्जी लगाता है, तो फिर इंसानों की तीन कैटेगरीज बनती हैं। याद रखें, दुनिया में सिर्फ तीन किस्म के लोग हैं। Number one survivors, number two contributors, और नंबर थ्री game changers. दुनिया में तीन ही कैटेगरीज हैं, एक Survivors हैं, एक Contributors हैं और एक game changers हैं। अब मजे की बात यह है कि आप इस सारे लाइफ फ्रेम को अगर समझे हैं, ALLA ताला ने इस दुनिया को इस इंसान के परखने के लिए बनाया। इसको परखने के लिए उसकी ज़िंदगी में ज़रूरतें, ख्वाहिशात और मकसद रखा। अब कोई इंसान अगर इन तीनों चीज़ों में से किसी एक एरियाज में जहां भी ज़्यादा फोकस करेगा तो वो तीन कैटेगरीज में डिवाइड हो जाएगा, सर्वाइवर, कंट्रीब्यूटर या गेम चेंजर।
अच्छा, ये काम करते हुए जब आप ज़िंदगी के इस पूरे जर्नी से गुजर रहे होंगे तो याद रखें ये इंपॉर्टेंट इस लाइफ में नहीं है कि आपने कितने पैसे कमा लिए, आपने कितना बड़ा फेम हासिल कर लिया, आपने कोई बहुत बड़ी कंपनी को बहुत बड़ी एम्पायर खड़ी कर दी। असल सवाल इस दुनिया में जो ALLA ताला की ज़ात आपसे कर रही है, जो क्वेश्चन आपसे कुरान पूछ रहा है, जो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की टीचिंग चाह रही है आपसे, आपसे रिक्वायरमेंट जो है इस वक्त वो ये है कि क्या आप इस सारी जर्नी से गुजरते हुए at the end of the day आप अपनी ज़िंदगी के जब आखिरी फेज में पहुंच रहे होते हैं, आप फिफ्टी सिक्सटीज को क्रॉस कर रहे होते हैं, तो असल क्वेश्चन ज़िंदगी का ये है आपसे कि क्या आप इस दुनिया के लिए एक role model बने? ये है असल सवाल। इसमें से कोई भी इंपॉर्टेंट चीज़ इतनी इंपॉर्टेंट नहीं हो सकती कि अगर आप इस क्वेश्चन को भूल गए हैं कि आपका जो असल मकसद था, जो असल पैशन और असल मिशन आपकी लाइफ का ये है कि आप इस सारे फेजेस से गुजरते हुए क्या आप दुनिया के लिए एक role model बन सकें। आप बिजनेसमैन तो बन गए हैं, दैट्स वेरी गुड, लेकिन अपने आप से क्वेश्चन पूछें क्या आप दुनिया के लिए role model हैं? आप बहुत अच्छे स्पोर्ट्स पर्सन तो बन गए हैं, लेकिन अपने आप से क्वेश्चन पूछें कि आप दुनिया के लिए role model हैं। आप पेरेंट्स तो हैं, खिलाना पिलाना पेरेंटिंग सिर्फ नहीं है, क्या आप अपने बच्चों के लिए role model हैं? नंबर टू, क्या आपकी जिंदगी दुनिया के लिए एक inspiration है? क्या दुनिया आपसे inspiration ले रही है? फॉर एग्जाम्पल आप टीचर हैं, क्या आप बच्चे के लिए एक inspiration है? आपने सिर्फ उसको कोर्स मुकम्मल करवा दिया, ये काफ़ी नहीं था, आपको उसके लिए उसकी ज़िंदगी में एक inspiration बनना था। आप पेरेंट्स हैं, आप बड़े एल्डर ब्रदर सिस्टर हैं, आप हेड ऑफ डिपार्टमेंट हैं, आप किसी रियासत के सरबराह हैं, आपकी ज़िंदगी दूसरों के लिए inspiration है। ये दूसरा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। थर्ड वन, आपकी ज़िंदगी आने वाली नस्लों के लिए एक खूबसूरत पैगाम है। अगर आप जिंदगी में दूसरों के लिए role model नहीं, inspiration नहीं, और आपकी जिंदगी आने वाले लोगों के लिए मैसेज नहीं, तो फिर ये सब कुछ पीछे जाया है। कैसे? इस सारे लाइफ के फ्रेमवर्क में याद रखिएगा, जिंदगी सिर्फ यहां है और ये ऊपर कुछ भी नहीं है। मैं आपको इसको प्रूव कर देता हूं। ALLA ताला ने कहा कि ये दुनिया मैंने इंसान को परखने के लिए बनाई। जब इस दुनिया का आखिरी इंसान परखा जा चुका होगा, टाइम लाइन कंप्लीट हो जाएगी, तो ALLA ने कुरान में कहा है कि इस ज़मीन पर जो कुछ है मैं फना कर दूंगा, तो ये सब कुछ ज़ीरो हो जाएगा, हो जाएगा। नंबर टू, जब इंसान मौजूद नहीं है तो ज़रूरतें और ख्वाहिशात का कोई वजूद बाकी बिल्कुल भी नहीं, ज़ीरो हो जाएगा। जब ख्वाहिशात और ज़रूरतें और ख्वाहिशात नहीं है तो फिर ये दो कैटेगरीज भी नहीं होंगी, क्योंकि ये दो कैटेगरीज इन्हीं की बेस पे बनती हैं, तो फिर ये भी ज़ीरो है। और जब कोई इंसान मौजूद नहीं है तो फिर आपने किसके लिए role model बनना है और किसके लिए inspiration बनना है, फिर ये भी ज़ीरो है।
और ज़िंदगी सिर्फ और सिर्फ यहाँ मौजूद है। और इसमें भी सबसे चीज़ इंपॉर्टेंट जो है, हर आपका वो एक्शन जो आप ज़िंदगी के हर लम्हे में कर रहे हैं, वो ये मैसेज है जो आप अपने नामा अमाल के ऊपर डे ऑफ जजमेंट की बुक में हर लम्हे यहाँ से एज अ मैसेज ऊपर भेज रहे हैं, जो आपको आपकी बुक, आपका नामा अमाल आपको डे ऑफ जजमेंट में आपके हवाले कर दिया जाएगा। सो बी केयरफुल, ज़िंदगी को समझें, ये इंसान सिर्फ परखने के लिए है, ये दुनिया आपके लिए हो सकती है, आप दुनिया के लिए नहीं है। ज़रूरतें और ख्वाहिशात एक परखने के लिए आजमाइश हो सकती है, ये ज़िंदगी का मकसद और पैशन नहीं बन सकती। ज़िंदगी में याद रखें, सर्वाइवर और Contributors बनने के लिए ALLA ने आपको इतना बड़ा निज़ाम नहीं दिया। ये इतने बड़े फरिश्तों का निज़ाम, किताबें उतारना, अंबिया कराम, ये पूरा निज़ाम ज़िंदगी, ये कायनात का वजूद, इतना बड़ा सूरज, चांद, सितारे, समंदर, दरख्त, ये इतने आपके साथ चरिंद परिंद, ये सारी स्पीशीज़, ये सारा निज़ाम आपको अशरफुल मखलूक़ात को सर्वाइवर और Contributors बनाने के लिए नहीं दिया गया, आपको गेम चेंजर बनने के लिए इतना बड़ा निज़ाम कायनात दिया गया है, इन दो कैटेगरीज के लिए नहीं दिया गया। और असल चीज़ कि आप इस जोन में भी ना कहीं मारे जाएं कि मैं एक role model सिर्फ inspiration बदल गया बन गया। इसका मकसद भी ये है कि आपका एक्शन, हर अमल एक मैसेज है जो आपके आखिरी दिन डे ऑफ जजमेंट के लिए ऊपर जा रहा है। बी केयरफुल कि वो मैसेज आप अपने नामा अमाल में क्या भेज रहे हैं। अगर आप ज़िंदगी को इस नज़र से देख रहे हैं तो आपके रोज़मर्रा की ज़िंदगी बहुत और तरह की होगी, लेकिन अगर आप एक रूटीन वे में ज़िंदगी को देख रहे हैं कि सिर्फ चंद रुपए मैंने इकट्ठे कर लेने हैं, कोई एक डेजिग्नेशन ले लेना है, मैंने किसी रियासत का सरबराह बन जाना है, तो याद रखें आप अधूरी ज़िंदगी में अधूरी कामयाबी को फॉलो कर रहे हैं। आप हकीकी ज़िंदगी में हकीकी मकसद हासिल नहीं करने जा रहे। प्लीज़ इस ज़िंदगी को फॉलो करें। आपका सिर्फ हर काम, हर दिन, हर अमल एक मकसद के ऊपर होना चाहिए कि मुझे दुनिया के लिए एक role model बनना है, मुझे दुनिया के लिए inspiration बनना है, मुझे ज़िंदगी को ये जो पैगाम ऊपर अपने नामा अमाल में भेजना है। आपका हर अमल वो मैसेज है जो ऊपर किताब पर जा रहा है। इसके ऊपर काम करें ज़िंदगी में, इससे नीचे कुछ भी मत सोचें। अगर आप इससे नीचे कुछ भी सोच रहे हैं तो फिर आप ALLA की उस आयत को आप यकीनी इस ज़िंदगी के अंदर अमल पैरा करके दिखा रहे हैं, जहाँ ALLA ताला फरमा रहा है कि ज़िंदगी खेल तमाशा है, ये सिर्फ एक धोखा है। इस धोखे के अंदर, सिर्फ इल्यूजन के अंदर ज़िंदगी के टारगेट सेट मत करें। हकीकी ज़िंदगी, हकीकी पैशन, हकीकी purpose के ऊपर ज़िंदगी को आप डिज़ाइन करें तो आपकी ज़िंदगी दूसरों के लिए role model भी होगी, inspiration भी होगी और एक अच्छा मैसेज भी होगा आने वाली जनरेशन के लिए।